हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel scoreplus Foundation पे, और मैं हूं आपका अपना मैथ्स एजुकेटर संतोष। चलिए बच्चे, सेशन स्टार्ट किया जाए। हम लोग एक्सरसाइज थ्री ई कर रहे थे, वर्ड्स प्रॉब्लम कर रहे थे हम लोग। कौन सा प्रॉब्लम बच्चे? वर्ड्स प्रॉब्लम कर रहे थे, और हम लोगों ने 29 तक कर लिया था और ये 30 हमें करना है, आगे कंटिन्यू हमें करना है। तो चलिए समझिएगा जरा, हम लोगों ने अब तक क्या क्या किया समझिएगा। एक बार थोड़ा सा रिव्यू कर दो। हम लोगों ने बच्चे वर्ड्स प्रॉब्लम, वर्ड्स प्रॉब्लम पे हम लोग काम कर रहे हैं। वर्ड्स प्रॉब्लम में करना क्या होता है, अपने पास जो भी इंफॉर्मेशन होता है, अपने पास जो भी बच्चे इंफॉर्मेशन दिया होता है उसको कन्वर्ट करना होता है लीनियर इक्वेशंस में। लीनियर इक्वेशंस में कन्वर्ट करना होता है टू वेरिएबल में। जब अपने पास लीनियर इक्वेशन में कन्वर्ट हो गया तो भाई इसको फिर सॉल्व करना होता है, और इसको सॉल्व करने के लिए हमारे पास बच्चे तीन तरीके थे, याद करो। पहला था क्या? सब्स्टिट्यूशन मेथड। पहला था सब्स्टिट्यूशन, दूसरा था एलिमिनेशन, दूसरा था क्या अपने पास एलिमिनेशन, और तीसरा बच्चे cross multiplication method. Cross multiplication method. हमारे पास ये चीजें थी, हम लोग इसके बेसिस पे सॉल्व करते थे। क्लियर है? चलिए आइए अब क्वेश्चंस की ओर आगे बढ़ा जाए। चले आगे, समझिएगा क्या बोल रहा है क्वेश्चन, पढ़िए जरा। A man sold a chair, a man sold a chair and a table together rupees 1520, thereby making a profit of, thereby making a profit of 25% on chair और 10% on table. Clear है? आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा फॉर्मूला डिस्कस कर लेते हैं। सीपी क्या होता है बच्चे? Cost price. चीजें पता है आपको, मुझे पता है कि चीजें आपको पता है, लेकिन फिर भी एक बार रिवाइज कर लेते हैं। एसपी बच्चे क्या? Selling price, P profit, एल अपना लॉस, एल अपना लॉस। अब प्रॉफिट समझना अच्छे से बच्चे, प्रॉफिट क्या होता है? एसपी माइनस सीपी। क्लियर है बच्चे? एसपी माइनस सीपी। अगर वो लॉस की बात हो जाए तो लॉस क्या होगा? सीपी माइनस एसपी। यहां तक क्लियर है? चलिए अब यहां से आगे अपने पास एक फॉर्मूला और आता है, क्या भाई साहब, कि सेलिंग प्राइस क्या होगा। उसका formula CP one plus minus G by hundred, one plus minus G by hundred. G यहां पे कुछ भी हो सकता है, प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है। प्रॉफिट होगा तो बच्चे यहां पे लेंगे पॉजिटिव साइन, लॉस होगा तो यहां पे लेंगे नेगेटिव साइन। क्लियर है? यहां तक तो किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। चले आगे, आगे चले। यहां तक सभी ने लिख लिया और मिटाया जाए इसको, मिटा दिया हम लोग। अब अच्छे से पढ़ो फिर से एक बार। A man sold a chair and table together. ये जो अपने पास क्या दिया हुआ है बच्चे, एसपी दिया हुआ है, सेलिंग प्राइस दोनों का कंबाइंड दिया हुआ है। Selling price of chair, selling price of table, दोनों को ऐड ऑन करने पे हमारे पास ये वैल्यू आएगी। तो भाई सेलिंग प्राइस पे पहुंचने के लिए हमें पहले क्या पता होना चाहिए बाबू? कॉस्ट प्राइस पता होना चाहिए ना। तो कॉस्ट प्राइस को एज्यूम कर लें, CP of chair, cost price of chair बच्चे हमने रुपीज एक्स एज्यूम करा, कॉस्ट प्राइस ऑफ टेबल हमने रुपीज वाई एज्यूम करा। समझिएगा जरा, अभी लिखना नहीं आपको, समझिएगा। ये सेलिंग की बात हो रही है, सोल्ड की बात हो रही है, मतलब आदमी ने बेचा है उसको। करें तो SP of chair, selling price of chair plus selling price of table, selling price of table, ये दोनों मिला के जो टोटल कितना है अपने पास 1520 है बच्चे, 1520। चले सेलिंग प्राइस का फॉर्मूला हमें पता है क्या होता है, फिर से इधर लिख दिया साइड में, CP one plus minus G by hundred. G यहां पे प्रॉफिट या लॉस हो सकता है, डिपेंड करता है क्वेश्चन के स्टेटमेंट के ऊपर। चले प्रॉफिट ऑफ 25% ऑन चेयर, तो भाई इस पे निकाल दे, क्या हो जाएगा, फॉर्मूला लगा दो, सीपी कितना है चेयर का, X, one plus twenty five by hundred ये होगा, प्रॉफिट है इसीलिए आगे प्लस यूज किया है। अब टेबल की बात करें, ten percent on table, ten percent on table, Y one plus ten by hundred, और ये टोटल कितना अपने पास फिफ्टीन ट्वेंटी। क्लियर बच्चे? चले आगे, जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा अपने पास, hundred plus twenty five, one twenty five by hundred, ऊपर में एक्स, ये क्या होगा हंड्रेड टेन वाई, नीचे में हंड्रेड, इधर क्या आ जाएगा अपने पास फिफ्टीन ट्वेंटी। हंड्रेड कॉमन है, एलसीएम ले लेके उधर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दे, क्या आएगा one twenty five x plus hundred ten y is equals to fifteen twenty, और इस पर ये जाकर मल्टीप्लाई होगा तो डबल जीरो इधर। ये बच्चे अपने पास पहला इक्वेशन आ गया, ये पहला इक्वेशन आ गया। चले दूसरा क्या कह रहा है कि उसने अब कितने में बेच दिया, फिफ्टीन थर्टी फाइव, मतलब सेम स्टेटमेंट है, इक्वेशन निकाल ले, निकाल लेते हैं यहां से। लेकिन उसके लिए क्या किया है उसने, profit of ten percent on chair, chair पे कितना प्रॉफिट कमा रहा है टेन परसेंट, तो लिख लो equation one plus ten by hundred, SP लिख दिया चेयर का। फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑन टेबल, तो भाई ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑन टेबल, तो टेबल का भी एसपी निकाल दे, Y one plus twenty five by hundred, और इन दोनों का कंबाइंड सेलिंग प्राइस कितने में बेचा है, ये बेच रहा है बाबू फिफ्टीन थर्टी फाइव में, fifteen thirty five, fifteen thirty five. Clear है? इसको भी ले लिया, क्या होगा ये हंड्रेड टेन एक्स, नीचे में हंड्रेड, ये वन ट्वेंटी फाइव वाई, क्या आएगा इधर बताओ जल्दी से, नीचे में हंड्रेड और इधर फिफ्टीन थर्टी फाइव, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दें तो क्या आएगा अपने पास fifteen thirty five double zero, fifteen thirty five double zero. ये बच्चे अपने पास दूसरा इक्वेशन। अब ध्यान दो, अब इसको आगे लेकर चले, इसको आगे लेकर चले, क्या है, one twenty five x plus hundred ten y is equals to fifteen double zero. फिर क्या है अपने पास, hundred ten x plus hundred twenty five y fifteen thirty five पे डबल जीरो। यही है, एक बार कंफर्म कर लें जरा। चलिए, तो ये बच्चे आपके पास दो इक्वेशन आ गया और दो इक्वेशन को सॉल्व करना आपको पता है कैसे सॉल्व करेंगे जो। क्लियर है? चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है अपने पास, पॉइंट ए एंड बी। ध्यान से देखना बच्चे, ये दो पॉइंट है अपने पास, ये ए और ये बी। कितना डिस्टेंस है इनके बीच? इनके बीच का डिस्टेंस है बच्चे 70 kilometre, 70 kilometre. A car starts from A and another car starts from B simultaneously if they travel in same direction. मतलब ये इधर चला और ये इधर चला, they travel in same direction, they meet in 7 hours, they meet in 7 hours. तो चलो भाई यहां तक मान ले, यहां तक मान ले, और यहां पे जाकर वो मिल गया। इसका मतलब ये, ये भी कितना चला होगा, ये 7 आवर्स तक चला होगा, और यहां से लेकर यहां तक जो ये पॉइंट है ये भी चला होगा 7 आवर्स तक। और यहां से जो निकला बच्चे, इसका speed x kilometre per hour, और यहां से जो गया y kilometre per hour. Clear है? अब जो दोनों का जो डिस्टेंस ट्रेवल का डिफरेंस है बच्चे, क्या 70 किलोमीटर है क्या? डिस्टेंस ट्रेवल का जो डिफरेंस 70 किलोमीटर दिख रहा है डायग्राम से। चले तो क्वेश्चन लिख दे इसको। सपोज that कि वो सी पे मिल गया तो क्या हो जाएगा समझो पहले। A C minus B C is equal to A B होगा, होगा, दिख भी रहा है। ए सी, ए से कौन सा चला है भाई साहब?
स्पीड का formula distance by time, distance का formula speed into time, speed into time. A से जो चला है उसका स्पीड कितना, एक्स किलोमीटर, कितनी देर के लिए, सेवन आवर्स के लिए, तो डिस्टेंस कितना हो जाएगा, सेवन एक्स होगा, माइनस बी, बी से जो कार खुली है उसका स्पीड कितना है बच्चे, वाई किलोमीटर पर आवर, और वो भी चला कितनी देर तक, सेवन आवर्स तक, तो डिस्टेंस कितना, seven Y. A B, A B क्या है बच्चे, सेवेंटी किलोमीटर, सेवेंटी किलोमीटर। तो x minus y is equal to क्या आ गया अपने पास, सेवेंटी, सॉरी सेवन नहीं कैसे यार, रुक जाओ रुक जाओ, x minus y seven common ले लिया तो ये टेन। ये हो गया अपना पहला इक्वेशन। दूसरा देखें क्या, चलो दूसरा क्या बोल रहा है, but if they travel towards each other they meet in one hour. A यहां पे, बी यहां पे, समझना आप, यहां पे मिल गया, यहां से ए चला, इधर बी चला, इधर की ओर, और ये भी इधर की ओर। टाइम कितना लिया ये, वन आवर। ए से जो चला है कार उसकी स्पीड कितने होने मानी बच्चे, एक्स किलोमीटर पर आवर। यहां से जो यहां से डिस्टेंस है वो भी, इसके लिए भी टाइम कितना है, वन आवर। अब बी से जो कार चली है उसका स्पीड हमने क्या माना है, वाई किलोमीटर पर आवर। तो दोनों का जो डिस्टेंस बच्चे ए बी है, तो यहां पे सी मान लो यहां पे मिल गया, तो A C plus B C is equals to A B. Clear. A से जो चला है कार उसकी स्पीड कितनी, एक्स, कितने देर के लिए, एक घंटे के लिए, तो क्या होगा, x into one plus B से जो कार चली है उसकी स्पीड क्या बच्चे, वाई किलोमीटर पर आवर, कितनी देर के लिए, वन आवर के लिए, तो ये y into one. A B, A B का डिस्टेंस कितना अपने पास, सेवेंटी, तो यहां से क्या आ गया अपने पास, x plus y is equal to क्या बच्चे, सेवेंटी। ये अपने पास क्या आ गया, दूसरा क्वेश्चन आ गया। चले आगे, इसको थोड़ा सा साइड में कर लिया जाए।
अब अपने पास दो इक्वेशन आ गए बच्चे, अपने पास दो इक्वेशन आ चुके हैं। क्या क्या है, x minus y is equals to ten और x plus y is equals to seventy. ये पहला है और ये दूसरा है। इन दोनों को बच्चे ऐड कर दे क्या, दोनों को ऐड करेंगे। देखो दोनों को क्या करें, ऐड कर दें, तो ये तो गया, तो two x is equals to क्या आ गया, eighty. X is equals to क्या हो जाएगा, फोर्टी किलोमीटर पर आवर, क्योंकि स्पीड हमने इसी में माना है फोर्टी किलोमीटर पर आवर। जब अपने पास x की स्पीड आ गई है तो बच्चे कहीं पे पुट कर दो, यहां पे पुट कर दें फर्स्ट में, from first, from first x minus y, x minus y is equal to क्या बच्चे, ten, x minus y is equal to क्या, टेन। x की वैल्यू क्या है अपने पास, forty minus y is equal to ten, तो y क्या हो जाएगा, थर्टी। Y क्या हो जाएगा, थर्टी। क्लियर है बच्चे यहां तक? चले आगे, आ गया। A train covered a certain distance at a uniform speed. If train has had been 5 kilometer faster, 5 kilometer faster, it would take 10, 10 hour less. ध्यान से देखना बच्चे, ट्रेन्स का जो स्पीड है हम x किलोमीटर पर आवर मान लें, और जो एक्चुअल टाइम लग रहा है, जो एक्चुअल टाइम लग रहा है वो t। अब ध्यान देना यहाँ पे मानना अच्छे से, क्योंकि वैल्यू जब एज्यूम करोगे, एज्यूम करने से पहले आपको देखना पड़ेगा यूनिट्स। सब जगह आवर्स हैं क्या, सब जगह आवर्स हैं क्या, आवर्स, तो ये आवर में। क्लियर। अब क्या कह रहा है, a train covered a distance, distance is equal to क्या होता है मेरे भाई, distance is equal to speed into time, ये होता है। इस फॉर्मूले, इस दिए गए इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग अपना डिस्टेंस क्या हो जाएगा, x इंटू टी। अब इधर आए, बोल क्या रहा है, फाइव किलोमीटर पर आवर फास्टर, तो भाई स्पीड अपने क्या था, x था, फाइव किलोमीटर फास्टर तो x प्लस फाइव हो जाएगा ना। टाइम की बात करें, टाइम क्या लग रहा है उसको, थ्री आवर्स लेस, टाइम क्या लग रहा है, तीन घंटे कम लग रहे हैं उसको, तो कम लग रहे हैं तो बच्चे माइनस।
क्लियर? आ जाओ, X T is equal to cross multi, हाँ सॉरी इसको आगे मल्टीप्लाई कर दो, X T minus three x plus five t minus fifteen. ये एक्स टी से एक्स टी गया, सबको इधर लेकर आ जाए, इसको छोड़ देंगे बस फिफ्टीन को, माइनस थ्री, सॉरी माइनस इधर आके प्लस हो जाएगा ना, प्लस थ्री एक्स, अरे क्या हो गया है, minus five t is equal to minus fifteen, ये होगा, ये होगा, ये अब हमारा क्या पहला इक्वेशन। आगे चले, आगे चले, फिर बोल क्या रहा है, if the train were slower by four kilometre, कुछ बात नहीं, सेम चीज यहां पे भी करना है। डिस्टेंस क्या होता है मेरे भाई, स्पीड इनटू टाइम होता है, स्पीड इनटू टाइम होता है ना, स्पीड इनटू टाइम। तो डिस्टेंस बच्चे क्या यहां से आ जाएगा, x इंटू टी। स्पीड, अब आगे पढ़े, ट्रेन वेयर स्लोअर, स्लोअर मतलब स्पीड कम हो गया ना, एक्चुअल से तो कम हो गया, कम हो गया तो माइनस, तो x माइनस कितना से कम हुआ है भाई साहब, फोर से कम हुआ है। भाई जब स्पीड कम होगा तो समय ज्यादा लगेगा। It would have taken three hours more, time था पहले टी, अब ज्यादा लग रहा है, कितना, थ्री आवर्स लग रहा है, थ्री आवर्स लग रहा है। चलो आगे करें, X T plus three t minus four t minus twelve, ये एक्स टी एक्स टी गया, क्या आ जाएगा अपने पास, थ्री टी, रे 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 रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, थ्री टी नहीं थ्री एक्स है, थ्री एक्स है ये, थ्री एक्स, ये क्या हो गया, three x minus four t is equals to twelve. ये अपने पास दूसरा इक्वेशन बच्चे। अब आपके पास दो इक्वेशन आ गए हैं, तो जब दो इक्वेशन हमारे पास आ गए बच्चे, तो क्या ये सॉल्व नहीं होगा? क्या ये सॉल्व नहीं होगा? अरे हाँ ना, कुछ तो बोलो मेरे भाई, अरे हाँ ना, कुछ तो बोलो। जब अपने पास बच्चे दो इक्वेशन आ गए तो क्या ये चीज सॉल्व नहीं होगी? बिल्कुल होगी, अच्छे से होगी, और हमें सॉल्व करने का तरीका भी पता है। चलिए आगे, हाँ, क्या है? Three x minus four t is equal to twelve, यह था अपना दूसरा इक्वेशन। पहला इक्वेशन क्या है मेरे भाई? Three x minus five t, three x minus five t minus fifteen, minus fifteen, यह था पहला इक्वेशन। तो भाई माइनस कर दें, सब्सट्रैक्ट कर दें, तो ये तो गया minus forty minus minus of five t, twelve minus minus of fifteen, minus forty, ये क्या हो जाएगा plus five t, twelve plus fifteen twenty seven. तो टी इज इक्वल टू क्या बच्चे? Twenty seven hours. टाइम क्या है अपने पास? ट्वेंटी सेवन आवर्स, सत्ताईस घंटे आ गए अपने पास। अब टाइम आ गया है तो स्पीड नहीं निकलेगा, निकाल दो यहीं से, यहाँ पुट कर दें। चलो ध्यान देना, three x minus four twenty seven twelve, three x क्या हो जाएगा अट्ठाईस, हाथ में दो, चार दूनी आठ और दो दस, ये जाकर उधर क्या हो जाएगा प्लस, क्या हो जाएगा थ्री एक्स, बारह आठ बीस होता है तो एक सौ बीस, एक्स इज इक्वल टू क्या बच्चे forty kilometre per hour, forty kilometre per hour. Clear है? चले आगे, क्या निकालना है अपने को? Length of the journey. तो बच्चे डिस्टेंस क्या होता है? Speed into time. Speed हमने क्या निकाला था? फोर्टी। टाइम क्या था बच्चे? One zero eight zero kilometre. Clear है मेरे भाई? चलिए आगे। इस सेशन में ज्यादा कुछ नहीं है बच्चे, अधिकतर क्वेश्चंस हम लोग कर चुके हैं, बस थोड़ा सा आ, बोट स्ट्रीम वाला बचा हुआ है, बस वो चीज। उसके बाद तो आप क्वेश्चंस ऐसे ऐसे उड़ा दोगे, मुझे पूरा भरोसा है आप पे। पढ़िए जरा। Abdul travels 300 kilometre by train and 200 kilometre by taxi, taking 5 hour 30 minute. समझना जरा, समझना जरा, समझना, इसमें कुछ कंसेप्ट नहीं है। कंसेप्ट क्या है समझो जरा फिर से एक बार। स्पीड का फॉर्मूला क्या बच्चे? Distance by time. तो टाइम का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? Distance by speed. समझना, हमें क्या दिया हुआ है? टोटल टाइम दिया हुआ है ना, तो टाइम किसके द्वारा लिया गया? टेकन बाय ट्रेन। फिर टाइम टेकन बाय टैक्सी, क्या हो जाएगा? टोटल टाइम होगा। अरे हाँ ना, कुछ तो बोलो मेरे भाई, क्लियर? चलो अब टाइम निकालने के लिए हमें क्या चाहिए भाई साहब, याद करो, टाइम निकालने के लिए हमें डिस्टेंस चाहिए और स्पीड चाहिए। डिस्टेंस ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है 300 किलोमीटर बाय ट्रेन और 200 किलोमीटर बाय टैक्सी। हमें स्पीड एज्यूम करना है, तो भाई साहब ट्रेन की स्पीड हम एज्यूम कर ले। ट्रेन की स्पीड क्या एज्यूम करें बाबू बताओ? X kilometre per hour assume करें। फिर टैक्सी दिया हुआ है, टैक्सी स्पीड एज्यूम करें, क्या बोलो, वाई किलोमीटर पर आवर। चलो आगे चले मेरे भाई, ध्यान दो। अब टाइम का फॉर्मूला क्या अपने पास, डिस्टेंस बाय स्पीड। तो भाई जो जिसके लिए लिखा हुआ है ना वही वाला डिस्टेंस यूज करना। ट्रेन ने कितना डिस्टेंस कवर किया बच्चे, 300, 300। ट्रेन का स्पीड क्या हमने लिया है बाबू, एक्स लिया है, एक्स प्लस टैक्सी की बात हो रही है। अब टैक्सी ने कितना डिस्टेंस कवर किया है, 200। किस स्पीड के साथ, वाई के साथ। और टोटल टाइम कितना है, 5 आवर 30 मिनट्स, मतलब साढ़े पांच घंटे। तो 5.5 लिख दें। अरे हाँ ना, कुछ तो बोलो मेरे भाई, मैंने आवर्स में लिखा है, मैंने ये चीज 5.5 आवर्स में लिखा है, घंटे में लिखा है, 5.30। यहां पे कंफ्यूज मत होना, यूनिट सेम रखना है, या तो आवर में रख लो या मिनट में रख लो। क्लियर? 5 आवर 30 मिनट में नहीं, जब 5 आवर 30 मिनट को जब आप आवर में कंप्लीट करोगे, ब्रेकडाउन करोगे, तो क्या होगा, साढ़े पांच घंटे, साढ़े पांच घंटे। क्लियर? अब पहला इक्वेशन आ गया अपने पास, पहला इक्वेशन आ गया मेरे भाई। अब आगे चले, दूसरा इक्वेशन क्या बोल रहा है, but if he travels 260 by train, लिख दो भाई 260 बाय ट्रेन, तो 260 बाय टाइम टेक के निकाल दिया x प्लस, और 240 बाय टैक्सी, तो 240 बाय वाई। क्लियर? तो कितना टाइम ले रहा है, ही टेक्स 6 मिनट्स लॉन्गर, मतलब वो 6 मिनट ज्यादा लेता है, 6 मिनट ज्यादा लेता है। तो ध्यान दो फिर से एक बार, पहले कितना था 5 आवर 30 मिनट, तो अब क्या हो जाएगा 5 आवर 36 मिनट होगा।
क्यों होगा, लॉजिक समझो। वो छह मिनट लॉन्गर मतलब सिक्स मिनट ज्यादा वो ले रहा है, क्लियर है, सिक्स मिनट ज्यादा। तो इसको कन्वर्ट कर दो पहले, तो फाइव आवर तो है ही, इसको थर्टी सिक्स बाई सिक्सटी कर दे मेरे भाई। अरे हाँ ना, कुछ तो बोलो, कर दे। अब फाइव आवर, इसको पहले इसको सॉल्व कर लो आराम से, थर्टी सिक्स बाई सिक्सटी, तो ये क्या हो जाएगा, zero point six, zero point six होगा आवर, तो प्लस जीरो पॉइंट सिक्स आवर, तो टाइम कितना हो जाएगा, five point six hour. Clear मेरे भाई, क्लियर है? हाँ ना, कुछ तो बोलो। अब यहां तक तो हो गया अच्छे से हमारा काम। अब लेकिन कहानी थोड़ी सी अब ट्विस्ट करेगी, अब समझना ट्विस्ट कैसे करेगी समझना। अब यहां से बच्चे जब एलसीएम लोगे तो इधर एक्स वाई आ जाएगा, यहां भी एक्स वाई आ जाएगा, लेकिन बहुत लंबा चौड़ा वैल्यू आएगा। तो बच्चे वैसा कुछ नहीं करना है आपको, वैसा कुछ नहीं करना है, कोई बात नहीं। वन बाई एक्स को आप एम एज्यूम कर लो, वन बाई वाई को आप एन एज्यूम कर लो। तो ये जो पहला इक्वेशन है और ये जो दूसरा इक्वेशन है, ये क्या बन जाएगा, लिख लें इसको जरा, three hundred M plus two hundred N, two hundred N is equals to five point five, five point five. ये इक्वेशन थर्ड बच्चे, ये क्या हो जाएगा, two sixty by M, two sixty M और two forty, two forty N is equals to five point six. अब तुम खुद बताओ, ये दो इक्वेशन है आपके पास, क्या ये दो इक्वेशन सॉल्व नहीं होगा? क्या ये दो इक्वेशन सॉल्व नहीं होगा? तुम खुद सोच के बताओ जरा। हम लोग थर्टी थ्री पे हैं, इतने क्वेश्चंस कर चुके हैं, अगर आप ये बोलेंगे कि भाई साहब ये नहीं होगा, तब तो यकीन मानो तुमको पिटाई पड़ेगी भाई, पिटाई पड़ेगी। क्लियर है? चले आगे। तो क्या करना है बच्चे, इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करके जो भी आंसर आए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। चलिए क्या कह रहा है, place A and B are 160 kilometre apart on a highway, one car start from A another B at same time, if travel in same direction they meet. बच्चे सेम क्वेश्चन है, टाइप कर चुके हैं अभी तुरंत पहले। ए सेलर गोज डाउन स्ट्रीम। चलिए हाँ, ये क्वेश्चन थोड़ा सा कर लिया जाए क्योंकि ये अब तक क्वेश्चन ऐसा नहीं आया था, मतलब हमने करा है लेकिन इंट्रोडक्शन वाले क्लास में करा था, यहां पे नहीं करा है। चलिए।
A sailor goes 8 kilometer downstream in 40 minutes and return 1 hour, return in 1 hour. Find the speed of the sailor in still water and speed of current. चलिए बहुत अच्छी बात। सेलर का स्पीड पूछा ना, सेलर, सेलर का मतलब बोट का स्पीड हुआ, वही चीज। तो बोट स्पीड क्या बोला गया था याद करो, down stream plus up stream, up stream by 2, ये बोला गया था। स्ट्रीम का स्पीड या करंट का स्पीड आप कुछ भी कह लो, क्या बताया गया था बच्चे, down stream minus up stream by 2, ये बताया गया था मेरे भाई। अरे हाँ ना, कुछ तो बोल दो, ये बताया गया था इंट्रोडक्शन वाले क्लास में। चलिए समझिएगा, 8 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम, तो डाउन स्ट्रीम का स्पीड निकाल लें, डाउन स्ट्रीम का स्पीड निकाल लें, क्या होगा, डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस, डाउन स्ट्रीम का टाइम, 8 किलोमीटर 40 मिनट। अब बच्चे ध्यान देना, यहीं पे गलती करोगे आप लोग। ये किलोमीटर में दिया हुआ है, मिनट में दिया हुआ टाइम, तो बाबू स्पीड क्या पड़े थे याद करो, kilometre per hour, metre per second. तो इसको आवर में कन्वर्ट कर दे, आवर में करने के लिए क्या करना पड़ेगा, 60 से डिवाइड, 60 से डिवाइड, तो क्या आ जाएगा 8 बाई 40, और ये 60 ऊपर चला जाएगा 5 टाइम्स, और ये 12, 12 किलोमीटर पर आवर। क्लियर बच्चे? चलो यहां लिख लेते हैं, डाउन स्ट्रीम का स्पीड हमने क्या निकाला, 12 किलोमीटर पर आवर। अप स्ट्रीम का निकालें, ध्यान देना बच्चे, अब अप स्ट्रीम मतलब यही वो डिस्टेंस है, वो ट्रेवल बैक करता है, कितना टाइम लेता है, 1 आवर। तो अप स्ट्रीम में क्या हो जाएगा, 8 किलोमीटर, नीचे में 1 आवर, तो 8 किलोमीटर पर आवर। अब हमारे पास फॉर्मूला है, सेलर का निकाल दे, सेलर इन स्टिल वाटर, वही होता है सेलर का, सेलर क्या हो जाएगा? Down stream plus up stream, तो 12 प्लस 8 बाई 2 कितना हो जाएगा? 20 by 2, that is 10 kilometre per hour. Clear बच्चे? फिर करंट पूछ रहा है या स्ट्रीम बोले, करंट पूछ रहा है, तो 12 minus 8 by 2, 4 by 2, that is 2 kilometre per hour, 2 kilometre per hour. Clear है? चलिए आगे। चलिए इस क्वेश्चन को जरा अच्छे से पढ़िए, इस क्वेश्चन को मेरे बच्चे अच्छे से पढ़ो। इस क्वेश्चन पे कंसेप्ट है, हमने पहले डिस्कस कर लिया है, वो आ, कौन सा था? ट्रेन और कार वाला था। टोटल टाइम कितना दे रहा है भाई? 12 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाता है, 40 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाता है। कितना टाइम लगता है उसको? 8 आवर्स लगते हैं। तो ध्यान देना, अब अप स्ट्रीम का जो टाइम प्लस डाउन स्ट्रीम का जो टाइम, वो ही टोटल टाइम ना, वही टोटल टाइम, वही टोटल टाइम। क्लियर है? Find the speed of boat in still water and speed of stream. चलो डाउन स्ट्रीम को बच्चे हम x मान लें, डाउन स्ट्रीम को हमने स्पीड मान लिया बच्चे x kilometre per hour. Up stream को हमने मान लिया बच्चे y kilometre per hour. Time की बात हो रही है तो speed is equal to distance by time, तो टाइम क्या होगा बच्चे? डी बाई एस होगा। अरे हाँ ना बोल भाई, कुछ तो बोल। डी बाई एस होगा। अब आगे चलें, चलो जिसके लिए जहां पे लिखा हुआ है अप तो अप का डिस्टेंस, डाउन लिखा हुआ है तो डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस, अप टाइम है तो अप स्ट्रीम का टाइम, डाउन स्ट्रीम का टाइम। चलो a boat goes 12 kilometre up stream and 40 kilometre down stream.
40 kilometre down stream. चलो आ जाओ, समझना। टाइम का फॉर्मूला क्या बच्चे? Distance by speed. Up stream में कितना डिस्टेंस? 12 किलोमीटर। और अप स्ट्रीम में, अप स्ट्रीम का स्पीड क्या है अपने पास? Y प्लस डाउन स्ट्रीम कितना है बच्चे? 40, 40। डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस क्या है बच्चे, सॉरी स्पीड क्या है? X kilometre. कितना टाइम लगा इसको भाई साहब? 8 आवर्स लगे, 8 आवर्स। क्लियर? ये आ गया अपने पास पहला इक्वेशन आ गया, ये पहला इक्वेशन। अब दूसरा इक्वेशन आगे पढ़े, मतलब आगे स्टेटमेंट पढ़े। It goes 16 kilometre up stream, तो 16 by y plus 32 kilometre down stream, 32 और डाउन स्ट्रीम क्या है बच्चे अपने पास? स्पीड x। कितना टाइम लगा down stream in the same time? Time कितना था बच्चे पहले? 8 आवर्स। अब बताओ ये क्वेश्चन में कुछ है? अरे बताओ। चलो समझो फिर से, यहां पे आते हैं। 1 बाई वाई को मैंने m एज्यूम कर लिया, 1 बाई एक्स को मैंने n एज्यूम कर लिया, तो अपना जो इक्वेशन बनेगा वो क्या बनेगा? चलिए लिखते हैं, ये twelve m, twelve m plus forty n is equals to eight. जो बच्चे कैंसिल हो रहा है कैंसिल कर दो, 4 से कैंसिल होगा क्या? क्या हो गया? Three m ten n is equals to two. इसको बच्चे हम लोगों ने दूसरा सॉरी थर्ड नाम दिया, थर्ड इक्वेशन। फिर चले, अब ये इक्वेशन क्या हो जाएगा? Sixteen m plus thirty two, thirty two n is equals to eight. कुछ देखो जरा, कैंसिल हो रहा है क्या? 8 से कैंसिल हो जाएगा तो क्या होएगा? Two m plus four n is equals to one, eight से कैंसिल करा है तो ये अपने पास चौथा equation, three m ten n three ten two, three ten two, three m ten n two, ten कहां से आ गया देखे जरा, हाँ फोर्टी। फिर two m four n two four one.
चलो समझना अब, ये था अपने पास थर्ड, ये था अपने पास फोर। एलिमिनेशन लगा दे बच्चे एम के लिए, तो यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई और यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई, तो ये क्या आ गया मेरे भाई, ये क्या आ जाएगा, six m plus twenty n is equal to four. Clear है बच्चे? ये वाला क्वेश्चन क्या हो जाएगा भाई बताओ, six m plus twelve n is equal to three, minus कर दे तो ये तो गया, ट्वेंटी में से ट्वेल्व चला जाएगा, eight n is equal to one. N की वैल्यू क्या आ गई मेरे भाई, वन बाई एट। अब कहीं पे पुट कर दो, फ्रॉम थर्ड क्या है, three m ten n, third मत लो और फोर्थ ले लो, फोर्थ, क्योंकि फोर्थ में ना आपको कैलकुलेशन कम करना पड़ेगा क्योंकि फोर है। Two m four n is equal to one, two m four by eight is equal to one, क्या आ जाएगा, two m plus one by two is equal to one. इसको उधर ले लें, अरे हाँ ना, कुछ तो बोल। M one minus one by two, तो two m is equal to one by two, two m is equal to क्या हो जाएगा, m by four, m by four. अब ध्यान देना बच्चे, अब एन हमने किसको माना था, एन, एन हमने माना था बच्चे वन बाई एक्स को। एक्स कितना आ गया यहां से, एट, मतलब डाउन स्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम का स्पीड आ गया अपने पास एट किलोमीटर पर आवर। चले आगे मेरे भाई, एम हमने किसको माना था, वन बाई वाई को, वाई क्या आ गया अपने पास, फोर किलोमीटर पर आवर। और वाई हमने किसको माना था बच्चे, अप स्ट्रीम को। अप स्ट्रीम कितना आ जाएगा, फोर किलोमीटर पर आवर। अब जो भी पूछे आपसे बच्चे, पूछ क्या रहा है, बोट का और स्ट्रीम का फॉर्मूला अभी इससे पहले वाले क्वेश्चन में आपने लिखा था, डायरेक्ट फॉर्मूला पे आ जाओ। बोट का क्या बच्चे, down plus up stream divided by two. Down कितना है, एट प्लस फोर, कितना आ जाएगा, six kilometre per hour. Boat की, सॉरी बोट तो निकल गया, अब स्ट्रीम की बात करें।
stream down minus up, ये क्या हो जाएगा नीचे में टू, तो मेरे भाई four kilometre per hour, four kilometre per hour. Clear है? अब जहां तक मैं समझ पा रहा हूं, समझिएगा जरा कि हमारा लगभग हमने जो क्वेश्चन डिस्कस कर लिया बच्चे, पूरा लगभग जो भी वर्ड्स प्रॉब्लम थे हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया है। मतलब ऐसा नहीं कि अभी क्वेश्चन पूरे कंप्लीट हो गए, क्वेश्चन अभी बचे हुए हैं, हमें अभी और करने हैं। लेकिन मैं ये चाह रहा हूं कि अब बच्चे आप खुद से करो, से करो, क्योंकि हम लोगों ने बहुत ये थर्टी फाइव थर्टी सिक्स क्वेश्चन होंगे, और जब इंट्रोडक्शन का भी था तो वहां पे हम लोगों ने बच्चे लगभग चालीस पचास क्वेश्चंस किए थे। तो अब सोच लो अप्रोक्सीमेट लगभग हंड्रेड क्वेश्चंस हम लोग इस पे कर चुके हैं, लगभग हंड्रेड क्वेश्चंस, वो भी इस माइंडसेट के साथ कि क्वेश्चंस को कैसे बनाना है, Linear Equation हम कैसे प्लॉट करेंगे, मतलब कैसे इक्वेशन बनाएंगे, इस चीज के साथ। तो आई सजेस्ट कि आप बच्चे बनाना शुरू करो, क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो चुका है ऑलरेडी, दो सेशन इस पे हो चुका है, या कोई ये है तो बहुत लंबा हो चुका है, टॉपिक ज़्यादा खिंच चुका है, और इंट्रोडक्शन बच्चे बहुत लंबा हम लोगों ने लिया है, आपने पढ़ा है, आपने देखा भी है वो चीज़ें। चलिए फिर भी मैं एक बार देखता हूँ, हम्म, ये टाइम एंड वर्क वाला थोड़ा सा बचा हुआ है, ये टाइम एंड वर्क वाला थोड़ा सा कर दे, उसके बाद ठीक हो जाएगा अपना। क्वेश्चन को पढ़िए जरा अच्छे से। Two men and five boys can finish a piece of work in, अरे बताओ कितना होगा? Can finish a piece of work in four days, while three men six boys can finish three days. Find time taken one man alone to finish the work and that taken by, मतलब ये कि एक आदमी कितने दिन में खत्म करेगा, एक बच्चा कितने दिन में काम खत्म करेगा। चलिए अभी रहने देते हैं, ज्यादा कंसेप्ट मिसअप हो जाएगा, इसको अगले सेशन में हम लोग बच्चे कंटिन्यू करते हैं। तो तब तक बच्चे scoreplus के साथ बने रहिए, पढ़ते रहिए। मिलते हैं ब्रेक के बाद।